नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 12 मार्च 2023 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। सिस्सू में दस हज़ार फीट की ऊंचाई पर बर्फ़ की चादर पर दौड़े धावक, तस्वीरें आप देख सकते हैं। स्नो मैराथन के लिए चंद्रा नदी के बाएं किनारे की ओर से सस्पेंशन ब्रिज सिस्सू नर्सरी से आयोजन स्थल तक का ट्रैक निर्धारित किया गया। हिमाचल में सूखे जैसे हालात अब लहसुन, प्याज और मटर पर भी पड़ने लगी मार, तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो सब्जी उत्पादक जिलों के किसानों को जो है करोड़ों रुपए का नुकसान हो चुका है। जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है पेयजल स्रोत भी सूखने लगे हैं। पाँच हज़ार करोड़ की जो है आर्थिक वाले आर्थिकी वाले सेब के बाद गेहूं की फसल भी सूखे की चपेट में आ गई है। एचपीपीएससी सीसीटीवी कैमरे नहीं होने के बावजूद करवाई गई असिस्टेंट प्रोफेसर पद की लिखित परीक्षा खुलने लगी परतें। तो भंग हुए कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर के बाद अब राज्य लोक सेवा आयोग की भर्ती परीक्षा में हुई अनियमितताओं की परतें खुलने लगी हैं। हिमाचल जेओआईटी की एक और भर्ती में गड़बड़ी, अब हुई चौथी एफआईआर। तो कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर को भंग करने के बाद भी नित नए खुलासे हो रहे हैं। विजिलेंस ने अब शनिवार को जूनियर ऑफिस असिस्टेंट जेओआईटी की एक अन्य भर्ती मामले में गड़बड़ी की पुष्टि करते हुए चौथी एफआईआर दर्ज की है। हिमाचल रामलाल ठाकुर को क्लीन चिट, नियमों के विपरीत शैक्षणिक कोर्स पर सख्ती, जाने हाईकोर्ट के बड़े फैसले। तो कांग्रेस नेता रामलाल ठाकुर को हिमाचल हाईकोर्ट से आपराधिक मामले में क्लीन चिट मिल गई है। न्यायाधीश अजय मोहन गोयल ने रामलाल ठाकुर के खिलाफ दर्ज प्राथमिकी को रद्द कर दिया है। हिमाचल के पैंतीस हजार आउटसोर्स कर्मचारियों का भविष्य अधर में, जाने पूरा मामला। तो सरकारी विभागों में सेवाएं दे रहे पैंतीस हजार आउटसोर्स कर्मचारियों का भविष्य अधर में है। पूर्व सरकार भी आउटसोर्स कर्मचारियों को आश्वासन देकर सत्ता से विदा हो गई है और अब नई सरकार से भी लगातार मामला उठाया जा रहा है। हिमाचल विदेश से मेडिकल स्नातकों को इंटर्नशिप के लिए 516 सीटें देने से हिमाचल का इनकार। तो एनएमसी ने विदेश से आए मेडिकल स्नातकों को इंटर्नशिप के लिए 516 सीटें देने के निर्देश जारी किए हैं, मगर हिमाचल सरकार के स्वास्थ्य शिक्षा निदेशालय ने इससे साफ इनकार कर दिया है। हिमाचल प्रदेश में जो है 10 अतिरिक्त महाधिवक्ता और 14 उप महाधिवक्ता की नियुक्ति की अधिसूचना जारी। तो हिमाचल प्रदेश की सुक्खू सरकार ने रविवार को जो है 10 अतिरिक्त महाधिवक्ता और 14 उप महाधिवक्ता की नियुक्ति की अधिसूचना जारी कर दी है। आबकारी विभाग सीसीटीवी न लगाने वाली शराब फैक्ट्रियों की सप्लाई पर लगेगी रोक।
तो विभागीय अधिकारियों का मानना है कि प्रदेश में स्थिति सभी बॉटलिंग प्लांट और डिस्टिलरियां से जो है बाहर आने वाली शराब की ऑनलाइन निगरानी का तंत्र विकसित होने पर शराब तस्करी के जो है नेटवर्क को तोड़ने में आसानी होगी। हिमाचल विश्वविद्यालय बंद हुए कॉलेजों के विद्यार्थियों को राहत, परीक्षा फॉर्म भरने की बढ़ेगी तिथि। तो हिमाचल प्रदेश सरकार की जो है कम संख्या वाले 19 कॉलेजों के बंद किए जाने की अधिसूचना जारी किए जाने से यूजी प्रथम वर्ष के इन कॉलेजों में पढ़ने वाले छात्रों के पंजीकरण की समस्या का समाधान हो गया है। कुल्लू न्यूज़ चार किलोमीटर पालकी पर उठाकर प्रसूता को पहुंचाया घर। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो ग्रामीणों को जो है समासर से निचला तराला गाँव तक महिला को करीब चार किलोमीटर चारपाई पर बैठाकर घर पहुंचाना पड़ा। मिल्क सोसाइटीज हिमाचल में पंजाब और गुजरात की तर्ज पर तीन स्तरीय दुग्ध सोसाइटियाँ करेंगी काम। तो प्रदेश में अभी ग्राम और प्रदेश स्तर पर ये सोसाइटियाँ काम कर रही हैं। वर्तमान में गुजरात और पंजाब में तीन स्तरीय सोसाइटियाँ कार्य करे कार्य करके बेहतर तालमेल बिठाकर दूध उत्पादन से लेकर बिक्री तक का कार्य कर रही हैं। हिमाचल के 12 जिलों के एक एक शहर में 24 घंटे मिलेगा पानी, चलेगा पायलट प्रोजेक्ट। तो 12 जिलों के जो है एक एक शहर में 24 घंटे पानी उपलब्ध कराने का पायलट प्रोजेक्ट चलेगा। जल जीवन मिशन के अतिरिक्त इस प्रोजेक्ट के पहले चरण में 12 शहर चयनित होंगे। धुंधी में हिमस्खलन से बंद हुआ मनाली लेह मार्ग, कई वाहन फंसे, सड़क बहाली में जुटा बीआरओ। तो मनाली लेह राष्ट्रीय राजमार्ग 003 पर स्नो गैलरी धुंधी के पास जो है हिमस्खलन के चलते मार्ग वाहनों की आवाजाही के लिए बंद हो गया है। मार्ग बहाली के कार्य में बीआरओ की टीम जुट गई है। वहीं हिमस्खलन होने से काफ़ी संख्या में वाहन मार्ग में फंसे हुए हैं, जिसमें हजारों पर्यटक हैं। जल विद्युत परियोजना पर वाटर सेस से राज्य की आम जनता को नहीं पड़ेगा कोई प्रभाव। तो प्रदेश सरकार के एक प्रवक्ता ने बताया कि राज्य सरकार आर्थिक संसाधनों में वृद्धि के लिए कदम उठा रही है। हिमाचल प्रदेश की जल विद्युत परियोजनाओं पर लगाया गया जल उपकर इन्हीं में से एक है। नशा तस्करों के खिलाफ ऊना पुलिस की सख्त कार्रवाई, हीरोइन चरस सहित पाँच आरोपी गिरफ्तार। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं, ऊना पुलिस द्वारा नशों के खिलाफ छेड़े गए विशेष अभियान के तहत लगातार कार्रवाई जारी है। पुलिस को नशा माफिया पर शिकंजा कसने में सफलता मिल रही है। नशा तस्करी की ताज़ा तीन घटनाओं में पुलिस ने हीरोइन और चरस के साथ पाँच लोगों को काबू करने में सफलता पाई है। जेड़ गाँव में आग लगने से दो मंजिला मकान और गौशाला जलकर राख, लाखों का नुकसान। तो मंडी करसोग से लगभग 30 किलोमीटर दूर मेहरन क्षेत्र के जेड़ गाँव में रविवार तड़के लगभग डेढ़ बजे जो है आगजनी की बड़ी घटना पेश आई है। आग लगने से दो मंजिला मकान के चार कमरों सहित एक गौशाला जलकर राख हो गई।
दर्दनाक हादसा बोगधार में वाहन के खाई में गिरने से एक की मौत, दो घायल। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो श्री रेणुका जी नाहन से न्यूज़ है सिरमौर कि सिरमौर जिला के उपमंडल सांगड़ा के अंतर्गत आने वाले बोगधार के समीप शनिवार देर रात पिकअप गाड़ी जो है खाई में गिरकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई। हादसे में पिकअप सवार एक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि दो अन्य घायल हो गए। मृतक की पहचान अरलू गांव निवासी चर्स दास साठ वर्षीय के रूप में हुई है, जिसने मौके पर ही दम तोड़ दिया था। हादसे में अरलू गांव के चालक देवेंद्र कुमार अठतीस वर्षीय व सुनील अठारह वर्षीय घायल हुए हैं। घायल सुनील को जो है नौराधार से राजागढ़ रेफर किया गया है। डीएसपी सांगड़ा मुकेश कुमार डडवाल ने बताया कि शव को पोस्टमार्टम करवाने के बाद परिजनों को सौंप दिया है। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबरें शाम की पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।